दोस्तों, अगर आपको घर बैठे एक zero balance saving account open करना है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप ICICI Bank में अपना एक ज़ीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट घर बैठे ऑनलाइन कैसे ओपन कर सकते हो। गाइस, इस अकाउंट ओपन करते ही आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड मिल जाएगा और आप इंस्टेंटली अपना अकाउंट डिटेल्स भी प्राप्त कर सकते हो और इसमें आपको वीडियो कॉल का भी फैसिलिटी दिया गया है। अगर आप इस अकाउंट का फुल केवाईसी करना चाहते हो तो आप वीडियो कॉल के जरिए भी इस अकाउंट का फुल केवाईसी कर सकते हो। इस अकाउंट के अंदर आपको बहुत सारी फैसिलिटी मिल जाएगा। आप यहाँ पर Official Website पे आके देख सकते हो, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और गाइस, इसका अकाउंट ओपन करते ही आपको अकाउंट डिटेल्स मिल जाता है, साथ में वर्चुअल डेबिट का, जिसको आप यहाँ पर आई मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर उसको आप हैंडल कर सकते हो। चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आप ICICI Bank में अपना एक zero balance saving account online कैसे ओपन कर सकते हो। सबसे पहले आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Account Opening Link मिल जाएगा, आपको वहां पर क्लिक करना है। उसके बाद आप इसी साइट पे आ जाओगे। उसके बाद गाइस थोड़ा सा आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको अप्लाई नाउ वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। अप्लाई नाउ वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले तो अपना लोकेशन को अलाउ करना है। मैं यहाँ पर बाय डिफॉल्ट दे चुका हूँ, इसलिए लोकेशन यहाँ पर अलाउ करने के लिए नहीं आएगा। यहाँ पर अपना लोकेशन को डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है और मोबाइल नंबर डालने के बाद जो भी आपका Email ID आप पर्सनल यूज के लिए इस्तेमाल करना चाहते हो और उसी Email ID को बैंक अकाउंट में अगर आप लिंक कराना चाहते हो तो यहाँ पर अपना Email ID को डाल देना है। और Email ID डालने के बाद यहाँ पर अपना पैन कार्ड का नंबर डालना है, ठीक है। जो भी आपका पैन नंबर है वो यहाँ पर आपको डाल के कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे गाइस, आपका जो मोबाइल नंबर अभी आपने डाले होंगे उसमें एक ओटीपी जाएगा। अगर आपका मोबाइल नंबर पे ओटीपी नहीं जाता है तो आपका Email ID पे ओटीपी जाएगा। दोनों में से जिस भी ओटीपी यहाँ पर डालेंगे वो चल जाएगा, तो आपको ओटीपी डाल देना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप ओटीपी डाल के कंटिन्यू पे क्लिक करते हो, यहाँ पर अपना आधार नंबर डालना है और यहाँ पर आधार नंबर डालने के बाद आपको टर्म्स कंडीशन को टिक करना है। उसके बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। जैसे आप आधार नंबर डाल के प्रोसीड पे क्लिक करते हो, आपका जो आधार में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उसमें आपको ओटीपी जाएगा। उसी ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल देना है और ओटीपी डाल के आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आधार ओटीपी डाल के जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करते हो, यहाँ पर अपना मैरिटल स्टेटस सिलेक्ट करना है, मैरिड हो या फिर अनमेरिड। यहाँ पर आपको सिंगल और मैरिड का ऑप्शन दिया गया है, आप आपका हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर अपना ऑक्यूपेशन सिलेक्ट करना है, आपका ऑक्यूपेशन क्या है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, आप देख सकते हो सोर्स ऑफ इनकम। आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर अपना एजुकेशन का क्वालिफिकेशन सिलेक्ट करना है, post graduation, graduation, under graduation, आपके हिसाब से इसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर अपना इनकम रेंज सिलेक्ट करना होगा, आपका यहाँ पर सालाना कितना इनकम हो जाता है उसको यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है।
उसके बाद आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपका केवाईसी डॉक्यूमेंट्स आ जाएगा, जैसे कि हमने आधार कार्ड दिया था। उसके बाद थोड़ा सा आपको नीचे आना होगा और आप डेबिट कार्ड के अंदर कौन सा नेम रखना चाहते हो वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। बाय डिफॉल्ट जो भी आपका आधार कार्ड में जो नेम रहता है आपका, वो यहाँ पर ऑटोमेटिक वेबसाइट पे फैच हो जाता है, इसको आप एडिट नहीं कर सकते हो। उसके बाद अगर आप नॉमिनी रखना चाहते हो इस अकाउंट के अंदर, तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाता है, फादर नेम और मदर नेम यहाँ पर आपको डाल देना है। अगर आप फादर को या फिर मदर को नॉमिनी करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको नॉमिनी वाला ऑप्शन को टिक करके उसका डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप यहाँ पर नॉमिनी बाद में ऐड करना चाहते हो, इसके लिए यहाँ पर आपको इसको चेक करना है। इसको चेक करने के बाद यहाँ पर आपको no I want to continue without nominee वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस यहाँ पर आपका जो टिक ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर अपना फादर नेम और मदर नेम को एंटर करना है और उसके बाद आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना एड्रेस आ जाएगा, जो भी आपका आधार में एड्रेस होता है परमानेंट एड्रेस, वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इसको आपको देख लेना है। उसके बाद यहाँ पर अपना स्टेट को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको सिटी को सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद प्लेस ऑफ जो आपका बर्थ होता है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आने के बाद ये जो ऑप्शन है इसको आपको येस पे रहने देना होगा। उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करते हो, जो भी आपका आधार में फोटो होगा, आपका name, date of birth, mobile number होगा, वो यहाँ पर आपको डिटेल्स दिखने के लिए मिल जाएगा। आपका एप्लीकेशन नंबर भी यहाँ पर आपको दिखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद थोड़ा सा आपको स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर आपको ओपन होकर आ जाएगा। इसको आपको देख लेना है। अगर आप इसमें एडिट वगैरह करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको एडिट का आइकन दिया गया है, आप एडिट वाला जो पेंसिल आइकन है यहाँ पर क्लिक करके एडिट कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि सब कुछ ठीक ठाक है तो यहाँ पर आपको नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों टर्म्स कंडीशन को एक्सेप्ट करना होगा और उसके लिए आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर आपको येस पे रहने देना है और आपको टर्म्स कंडीशन एक्सेप्ट करने के लिए इसको टिक करना होगा और वीडियो केवाईसी का जो टर्म्स कंडीशन है उसको भी आपको एक्सेप्ट करने के लिए यहाँ पर कंफर्म करना है और आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप कंफर्म वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको कंसेंट देने के लिए आपका मोबाइल नंबर पे फिर एक बार ओटीपी सेंड किया जाएगा। अगर आपका मोबाइल नंबर पे ओटीपी नहीं जाता है तो यहाँ पर आपको Email ID पे भी ओटीपी जाएगा, उसी ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल देना है और उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे आप गाइस ओटीपी डाल के कंटिन्यू वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हो, आपके पास एक पीडीएफ डाउनलोड होगा और यहाँ पर आपको वीडियो केवाईसी करने के लिए यहाँ पर इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। आपका अकाउंट नंबर कौन सा रहेगा वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है। देखिए मैंने आपको जो बोला था आपका अकाउंट नंबर भी मिल जाता है इंस्टेंटली, तो यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर भी देख सकते हो और आपको एसएमएस के जरिए भी आपका अकाउंट नंबर मिल जाएगा। उसके बाद अकाउंट नंबर का डिटेल्स देखने के लिए जो पीडीएफ डाउनलोड हुआ होगा उसको आपको ओपन करना है। पीडीएफ ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर देखने के लिए मिल जाता है पीडीएफ के अंदर और आपको बाय डिफॉल्ट आपको एसएमएस के जरिए भी आ जाएगा। उसके बाद आपको वीडियो कॉल के जरिए इसका फुल केवाईसी कंप्लीट कराना है। उसके बाद दोस्तों वीडियो कॉल के जरिए फुल केवाईसी करने के लिए आपको दोबारा से इसी पेज पे आ जाना है और यहाँ पर आपको अप्लाई नाउ वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है।
उसके बाद यहाँ पर आपको आपका एप्लीकेशन को ट्रैक करना होगा, ठीक है। किस तरह से ट्रैक किया जाता है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर जैसे आप अप्लाई now वाला ऑप्शन पे क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको आईपी एड्रेस के सामने यहाँ पर आपको ट्रैक का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पर आपको ट्रैक वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालिएगा। उसके बाद जो भी आपने Email ID दिए होंगे उसी Email ID को डाल देना है और आपको ट्रैक योर एप्लीकेशन वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। मोबाइल नंबर Email ID डाल के जैसे आप ट्रैक योर एप्लीकेशन पे क्लिक करते हो, आपका मोबाइल नंबर या फिर आपका Email ID पे ओटीपी जाएगा, उसी ओटीपी को यहाँ पर डाल के आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। ओटीपी डाल के जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करते हो, आपका एप्लीकेशन का स्टेटस यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा और यहाँ पर आपको वीडियो कॉल करने के लिए एक आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हो कंग्रेचुलेसन लिख के आ चुका है और यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर भी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपना ब्रांच कौन सा मिला है वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है। ब्रांच का आईएफएससी कोड भी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद वीडियो केवाईसी करने के लिए आपको यहाँ पर आई कंफर्म डेट वाला ऑप्शन पे टिक करना है और यहाँ पर आपको वीडियो कॉल का यहाँ पर आपको स्टार्ट करना होगा। इसके लिए यहाँ पर आपको स्टार्ट वीडियो केवाईसी पे आपको क्लिक करना होगा। स्टार्ट वीडियो केवाईसी ऑप्शन पे क्लिक करने से पहले आपको थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पर अपना इंटरनेट बैंकिंग का यूजर आईडी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा और इंटरनेट बैंकिंग का पासवर्ड जनरेट करने के लिए जनरेट नाउ वाला ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके आपका जो इंटरनेट बैंकिंग का यूजर आईडी का जो पासवर्ड होता है आप यहाँ पर जनरेट कर सकते हो। उसके बाद गाइस यहाँ पर आपको वीडियो कॉल का स्टार्ट करना है। स्टार्ट वीडियो केवाईसी वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो, आप यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरह सा लिख के आ जाएगा। यहाँ पर एजेंट यहाँ पर जोड़ेगा। तो यहाँ पर आपको वीडियो कॉल करने से पहले यहाँ पर आपको क्या क्या यहाँ पर ध्यान में रखना है, क्या क्या आपके पास होना चाहिए यहाँ पर आपको बताया गया है। जैसे कि यहाँ पर आपको ओरिजिनल पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आपको व्हाइट पेपर पे एक आपको सिग्नेचर करके भी दिखाना पड़ेगा, वो यहाँ पर आपको होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आपका एजेंट कनेक्ट हो जाएगा, तो एजेंट का नाम यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि जो एजेंट का नाम है वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और ये जो वीडियो कॉल का जो टाइमिंग है वो आपको वर्किंग डे के अंदर ही आपको ट्राई करना है और इसका जो टाइमिंग यहाँ पर आपको टर्म्स कंडीशन में देखने के लिए मिल जाएगा। एजेंट कनेक्ट होने के बाद कुछ टाइम के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से देखने के लिए मिल जाएगा। वीडियो कॉल को रिसीव करने के लिए click here to start your video call वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, वीडियो केवाईसी वाला। उसके बाद यहाँ पर अपना माइक और कैमरा को अलाउ पे क्लिक करना है ताकि आपका वॉइस भी यहाँ पर वीडियो कॉल के जरिए अच्छे से हो जाए। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ ना वाइट करना है और यहाँ पर आपको डिटेल्स के अंदर बताया जाता है, आप देख सकते हो कुछ इस तरह से आपका वीडियो कॉल स्टार्ट हो जाएगा, एजेंट यहाँ पर जुड़ जाएगा। सो गाइस कुछ इस तरह से आप वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर सकते हो। वीडियो कॉल के जरिए आपका केवाईसी कंप्लीट होने के बाद आपको ट्रैक एप्लीकेशन पे आना है, दोबारा से आपका एप्लीकेशन को ट्रैक करना है।
उसके बाद यहाँ पर आपको कंप्लीटेड केवाईसी लिख के आ जाएगा। उसके बाद समझ जाना कि आपका वीडियो केवाईसी सक्सेसफुली हो गया है। उसके बाद आपका अकाउंट में कोई भी लिमिटेशन देखने के लिए नहीं मिलेगा, आप इजीली अपना अकाउंट को हैंडल कर सकते हो। सो गाइस कुछ इस तरह से आप ICICI Bank में अपना एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट घर बैठे ऑनलाइन ओपन कर सकते हो। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और इसी तरह का वीडियो देखने के लिए आप हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। इसका Account Opening Link आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पर क्लिक करके अकाउंट ओपन कर सकते हो।